Hello everyone, welcome again in learn with Dhritiman. बच्चों, आज हम करने जा रहे हैं चैप्टर नंबर सिक्स Class-7 का। तो चलिए बिना देरी के हमेशा की तरह स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, मरुस्थल कितने प्रकार के होते हैं? मरुस्थल कितने प्रकार के होते हैं? तो मरुस्थल आपके दो प्रकार के होते हैं, गर्म मरुस्थल और शीत मरुस्थल, ये आप पहले भी पढ़ चुके हैं। और गर्म मरुस्थल कहाँ पाए जाते हैं? मध्य अक्षांशों में पाए जाते हैं। यहाँ का स्थान जो होता है रेतीला और पथरीला होता है। यहाँ जो कृषि, कृषि कार्य होता है वो सिंचाई साधनों का अगर विकास कर लिया जाए तो बहुत आसानी से कृषि कार्य किया जा सकता है। उसी तरीके से जो शीत मरुस्थल होते हैं वहाँ उच्च अक्षांश और ऊंचे पर्वतीय क्षेत्रों पे होते हैं। स्थान बर्फीला होता है और यहाँ पे जो कृषि कार्य है वो ग्रीन हाउस बनाकर सामान्य तौर पर किया जा सकता है। इनके एग्जाम्पल अगर देखें तो जो गर्म मरुस्थल है उनके जो एग्जाम्पल हैं, सहारा मरुस्थल है, अरब मरुस्थल है, ऑस्ट्रेलिया का जो मरुस्थल है, ठीक है, ये क्या है, थार का मरुस्थल, जो हमारा, हमारे देश में जो मरुस्थल कौन सा है, थार का मरुस्थल है, इसके उदाहरण कहे जा सकते हैं। गोबी मरुस्थल, पेंटागोनिया मरुस्थल, ग्रीनलैंड, अंटार्कटिका, तिब्बत एवं लद्दाख इसके उदाहरण हैं। ये उदाहरण है शीत मरुस्थल के, है ना। अपने यहाँ पे कौन सा है, लद्दाख है। लद्दाख तिब्बत पठार का ही हिस्सा है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, भारत में थार का मरुस्थल किस क्षेत्र में स्थित है? भारत में थार का मरुस्थल किस क्षेत्र में स्थित है? तो किस क्षेत्र में स्थित है? पंजाब हरियाणा के दक्षिण से गुजरात में कच्छ के रण तक, और राजस्थान का अधिकांश भाग क्या है, थार का मरुस्थल है। ठीक है, पंजाब हरियाणा के दक्षिण जो हिस्सा है वहां से स्टार्ट होता है और गुजरात के कच्छ के रण तक ही जाता है। और राजस्थान का अधिकांश मैक्सिमम जो हिस्सा है जो, अ, अरावली पर्वत श्रृंखला के, अ, पश्चिम में आता है, या फिर ये कहें कि इस थार मरुस्थल के पश-, पूर्व में क्या आती है, अरावली पर्वत श्रृंखला आती है, है ना। तो ये अच्छा, इन क्षेत्रों में वर्षा कैसे होती है? इन क्षेत्रों में मानसूनी पवनों द्वारा वर्षा होती है सामान्य तौर पे, और यही कारण है कि यहाँ की जो वर्षा होती है अनिश्चित और अनियंत्रित होती है। अनिश्चित और अनियंत्रित का मतलब क्या हो गया कि ज्यादा, कभी बहुत ज्यादा हो गई, कभी बहुत कम हो गई, कभी-कभी बाढ़ की हालतें क्रिएट हो जाती हैं, है ना। तो ये आपकी अनिश्चित या अनियंत्रित वर्षा होता है। यहाँ वाष्पीकरण भी ज्यादा होगा क्योंकि टेम्परेचर भी सामान्य तौर पे ज्यादा रहता है, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बालू का स्तूप किसे कहा जाता है?
बालू का स्तूप किसे कहा जाता है? ये क्वेश्चन बहुत बार रिपीट होता है, सिंपल है लेकिन रिपीट होता है, तो इसको याद रखिएगा। रेत के जो टीले हैं उनको क्या कहा जाता है? बालू का स्तूप कहा जाता है। धरती धोरारी क्यों कहा जाता है? क्योंकि धोरा किसको बोलते हैं? रेत के टीलों को बोलते हैं। और बालू का स्तूप किसे बोलते हैं? रेत के टीलों को ही बोलते हैं, है ना। और धरती धोरारी राजस्थान को क्या कहा जाता है? धरती धोरारी क्यों कहा जाता है? क्योंकि धोरा किसको कहा जाता है? रेत के टीलों को। और बालू का स्तूप भी किसे कहा जाता है? रेत के टीलों को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान के मरुस्थलीय भाग के किस क्षेत्र में मीठा भूमिगत जल प्राप्त होता है? राजस्थान के मरुस्थलीय भाग के किस क्षेत्र में मीठा भूमिगत जल प्राप्त होता है? तो किस जेल में प्राप्त होता है? लाठी सीरीज है जैसलमेर के अंदर। यहाँ पर सामान्य तौर पे मीठा जल, भूमिगत जल, याद रखिएगा भूमिगत जल जो है मीठा प्राप्त होता है। सामान्य तौर पे क्या होता है कि जो रेगिस्तानी जो क्षेत्र है वहाँ पे, यहाँ पे मैक्सिमम खारा पानी होता है, भूमिगत जल जो है सामान्यतः खारा है, लेकिन केवल जो सॉरी ये जैसलमेर के जो जैसलमेर जिले के लाठी सीरीज क्षेत्र है यहाँ पर मीठा जल, भूमिगत जल प्राप्त होता है। यहाँ पे किस प्रकार के वृक्ष पाए जाते हैं? बबूल हो गया, खेजड़ी हो गया, रोहिड़ा हो गया, यहाँ के ये मुख्य वृक्ष हैं, बबूल, खेजड़ी और रोहिड़ा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, थार मरुस्थलीय क्षेत्र में किस प्रकार की फसल होती है? थार मरुस्थलीय क्षेत्र में किस प्रकार की फसल होती है? तो किस प्रकार की फसल होती है? जिस फसल में पानी की आवश्यकता कम होती है, जैसे ज्वार हो गया, बाजरा हो गई, मोठ, मूंग, ये जो फसलें हैं ज्वार, बाजरा, मूंग, मोठ, मूंग, ये कैसी हैं? इनमें पानी की आवश्यकता बहुत कम होती है, इस वजह से ये थार मरुस्थलीय क्षेत्र में बहुतायत की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान के किस जिले में खनिज तेल का उत्पादन किया जा रहा है? राजस्थान के किस जिले में खनिज तेल का उत्पादन किया जा रहा है? देखिए यहाँ पर राजस्थान की जब बात करें तो बाड़मेर में जो है रिफाइनरी लगी है इसकी। बाकी जो राजस्थान के जो थार क्षेत्र है यहाँ पे खनिज तेल, प्राकृतिक गैस, लिग्नाइट, जिप्सम, संगमरमर, इमारती पत्थर, नमक आदि बहुतायत मात्रा में इनका दोहन होता है, है ना। संगमरमर के पत्थर आपको पता है यहाँ से आते हैं। इमारती पत्थर, यहाँ मूर्तियों के काम बहुत ज़्यादा होते हैं, संगमरमर की मूर्तियाँ वगैरह बहुत बनाई जाती हैं यहाँ पे, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत सरकार द्वारा राजस्थान में मरुस्थलीकरण रोकने के लिए किस नहर जल परियोजना को प्रारंभ किया गया था? भारत सरकार द्वारा राजस्थान में मरुस्थलीकरण रोकने के लिए किस नहर जल परियोजना का प्रारंभ किया गया था? तो किस नहर जल परियोजना का प्रारंभ किया गया था? इंदिरा गांधी नहर जल परियोजना। ये सिंचाई नहर पर जल परियोजना भी है, क्योंकि ये मरुस्थलीकरण साथ में रोकने के लिए विशेष तौर पर सिंचाई साधनों के विकास के लिए प्रारंभ किया गई थी इंदिरा गांधी नहर जल परियोजना जो है।
इसके साथ जब हम इसके यहाँ पे देखिए, जब मरुस्थलीकरण की बात करते हैं, मरुस्थल की बात करते हैं, तो यहाँ पे कृषि साधन इतने विकसित नहीं होते हैं। तो ऐसी कंडीशन में क्या होता है, यहाँ पर जो मुख्य आजीविका साधन होता है वो पशुपालन होता है। तो यहाँ पे भेड़ बकरियाँ, गाय, ऊंट आदि मुख्यतः पाले जाते हैं और इन्हीं से जो प्राप्त हैं सूती, ऊनी वस्त्र निर्माण, भेड़ बकरियाँ और ऊंटों के बालों से जो कालीन कंबल बनाए जाते हैं, संगमरमर की मूर्तियाँ, हथकरघा, हाथी दांत से वस्तुओं का निर्माण, चमड़े की वस्तुएं, नमकीन आदि बहुत बनाई जाती हैं। रंगाई छपाई के भी यहाँ छोटे छोटे कारखाने हैं। राजस्थान में जनसंख्या घनत्व बहुत कम है, यह हम सब जानते हैं, क्योंकि क्यों? क्योंकि मरुस्थलीय क्षेत्र में ऐसा ही होता है। लेकिन विश्व के अन्य जो मरुस्थल हैं उनकी अगर तुलना की जाए तो इस क्षेत्र में बहुत ज्यादा जनसंख्या घनत्व है। विश्व के अन्य मरुस्थलों की अगर तुलना की जाए तो इस मरुस्थलीय क्षेत्र में, थार मरुस्थलीय क्षेत्र में जनघनत्व ज्यादा है, क्योंकि और मरुस्थलों के तुलनात्मक यहाँ पर इतनी प्रतिकूल परिस्थितियां नहीं हैं। यहाँ पर विकास हुआ है और इसी वजह से यहाँ जनघनत्व और मरुस्थलों के बजाय ज्यादा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत का जो शीत मरुस्थल लद्दाख किस क्षेत्र में स्थित है? भारत का शीत मरुस्थलीय लद्दाख क्षेत्र किस जगह पर स्थित है? तो किस जगह स्थित है ये? जम्मू कश्मीर व उत्तर पूर्वी क्षेत्र में। भारत का जो, जो जम्मू कश्मीर राज्य है और उत्तर पूर्वी जो क्षेत्र है वहां पर ये लद्दाख क्षेत्र स्थित है, है ना। तिब्बत के पठार का भाग है, ये आप सभी जानते हैं। यहाँ लद्दाख, लेह, कराकोरम पर्वत श्रेणियां हैं, है ना। और ये स्थान कई नदियों का उद्गम स्थल भी है। यहाँ शीत कटिबंधीय झाड़ियां पाई जाती हैं मुख्य तौर पे, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, लद्दाख क्षेत्र में किस प्रकार के वृक्ष मुख्यतः पाए जाते हैं? लद्दाख क्षेत्र में किस प्रकार के वृक्ष मुख्यतः पाए जाते हैं? किस प्रकार के पाए जाते हैं? तो देखिए यहाँ पर सफेदा और वेद ये जो वृक्ष हैं ये बहुतायत मात्रा में मुख्यतः मिलते हैं। और यहाँ कुछ क्षेत्रों में सेब, खुबानी, अखरोट के वृक्ष भी बहुतायत मात्रा में मिलते हैं, है ना। और जो सफेदा और वेद हैं इसकी लकड़ियाँ सामान्य तौर पर मकान और ईंधन के रूप में यूज की जाती है, ठीक है। यहाँ पर लोग क्या है, मुद्रा का लेन देन कम करते हैं, बजाय वो चीजों का लेन देन ज्यादा करते हैं, ठीक है। जैसे उन्हें मान लीजिए वहाँ उन्होंने फसल की छोटी मोटी और उनकी निर्वाह जो कृषि थी उससे थोड़ी सी ज्यादा उनकी हो गई, तो वो, वो क्या करते हैं, वो उन व्यापारियों को बेच देते हैं, लद्दाख के व्यापारियों को बेच देते हैं और उसके बदले उनसे जानवर ले लेते हैं, भेड़ बकरियां ले लेते हैं। तो इस तरीके से वहां पर क्या है, मुद्रा के स्थान पर वस्तु का लेन देन ज्यादा चलता है। वो जिन स्थानों पर रहते हैं वो छोटे छोटे संकुलों में रहते हैं और कौन सी निर्वाह कृषि करते हैं, ये हम बात कर ही चुके हैं, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए।
लद्दाख में पाए जाने वाले जोमो क्या हैं? लद्दाख में पाए जाने वाले जोमो क्या हैं? क्या है जोमो? जोमो एक प्रकार की जाति है, प्रजाति है, गाय और याक का मिश्रित रूप है। जैसे हमारे यहाँ पर जर्सी गाय पाई जाती है। जर्सी गाय क्या होती है? गाय और सुअर का मिश्रित रूप होती है। उसी तरीके से यहाँ पर जो जाति प्रजाति है वो एक पशु की प्रजाति है, ये गाय और याक का जो मिश्रित रूप है वो क्या कहलाता है? जोमो कहलाता है। ठीक है, लद्दाख में जो पशुपालन, देखिए पशुपालन चाहे शीत मरुस्थल हो या गर्म मरुस्थल, यहाँ ऐसे स्थानों मरुस्थलीय क्षेत्रों में क्या मुख्य आजीविका साधन होता है? पशुपालन होता है। तो यहाँ पे भेड़ बकरियाँ, याक, घोड़े और जोमो आदि मुख्य जीव हैं जिनको पाला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बकरवाल किस क्षेत्र के मौसमी प्रवासी हैं? बकरवाल किस क्षेत्र के मौसमी प्रवासी हैं? पहली बात तो आपको ये पता होना चाहिए कि मौसमी प्रवासी क्या होते हैं। देखिए मौसम के साथ जो बकरवाल हैं ये क्या करते हैं, ये कहाँ के, पहले तो हम बता देते हैं इसके कश्मीर के ये मौसमी प्रवासी हैं। और ये क्या है, कश्मीर के जब ठंड पड़ रही होती है तो कश्मीर का जो मरुस्थलीय क्षेत्र है, शीत मरुस्थलीय क्षेत्र है, जब ठंड पड़ रही होती है तो ये घाटियों में उतर आते हैं। ठीक है, और जब जब गर्मी पड़ने लगती है तो ये वापस से कश्मीर के जो जिनको मरुस्थलीय क्षेत्र कहा जाता है वहाँ पर चले जाते हैं। ठीक है, तो ये क्या है, मौसम के अनुसार प्रवास करते हैं अपने पशुओं के साथ, ये स्थान परिवर्तन करते हैं, निवास का स्थान चेंज करते हैं, तो इस वजह से इनको मौसमी प्रवासी कहा जाता है। जब अन्य प्रवासियों की बात की जाती है, अन्य मौसमी प्रवासियों की बात करें भारत के, तो बकरवाल हमने देखा कश्मीर से हैं, गढ़वाल कुमाऊं हिमालय से हैं, चपंगा जो प्रजाति है वो दक्षिण पूर्वी लद्दाख से है, भूटिया जनजाति है वो उत्तरी सिक्किम से है, और मोन्या जो है अरुणाचल प्रदेश में। ये वो मौसमी प्रवासी जातियां हैं जो हमारे भारत देश में अलग अलग जगह पर पाई जाती हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, लद्दाख क्षेत्र की प्रमुख नदियां कौन सी हैं? लद्दाख क्षेत्र की प्रमुख नदियां कौन सी हैं? तो लद्दाख क्षेत्र की प्रमुख नदियां कौन सी हैं? श्योक, सिंधु, वाकाचू, द्रास, जास्कर आदि। ये जो नदियां हैं ये काफी इसी क्षेत्र से मोस्टली उद्गम हुई हैं और यहाँ पर बहुतायत मात्रा में इनका यूज किया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, लद्दाख क्षेत्र के निवासी किस प्रजाति के माने जाते हैं? लद्दाख क्षेत्र के निवासी किस प्रजाति के माने जाते हैं? तो किस प्रजाति के माने जाते हैं? ये भारत ईरानी और भारत मंगोल प्रजाति के लोग हैं। ये भारत ईरानी और भारत मंगोल प्रजाति के माने जाते हैं। यहाँ पे आपको पता है पक्की सड़कें होती नहीं है। ठीक है, तो कश्मीर और काराकोरम के मध्य कौन सा मार्ग है? व्यापारिक मार्ग कौन सा है? काराकोरम दर्रा यहाँ पे व्यापारिक मार्ग का काम करता है। आपको ये भी पता होना चाहिए। चलिए इसमें नेक्स्ट बात करते हैं।
खंपा किसे कहा जाता है? खंपा किसे कहा जाता है? तो खंपा किसे कहा जाता है? खंपा कहा जाता है। लद्दाख क्षेत्र में पत्थर और गारे से जो बनाए हुए घर होते हैं इनके, उनको क्या कहते हैं ये लोग? खंपा कहते हैं। क्षेत्रीय भाषा में क्या कहा जाता है? खंपा कहा जाता है। और यहाँ पे जो जनजातियां हैं उनका क्या है, सभी ऐसे क्षेत्रों में रहते हैं तो इनको जनजातियों की श्रेणी में ही आते हैं। तो सभी जनजाति यहाँ पे जो हैं वो जनजाति की श्रेणी में आती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, लद्दाख के निवासी ठंड के मौसम में शरीर को गर्म रखने के लिए किस पेय का उपयोग करते हैं? लद्दाख के निवासी ठंड के मौसम में शरीर को गर्म रखने के लिए किस पेय का उपयोग करते हैं? उसको हम कहते हैं छंग। क्षेत्रीय भाषा में छंग एक प्रकार का पेय है जिसको लद्दाख के जो निवासी हैं ठंड के मौसम में शरीर को गर्म रखने के लिए उपयोग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दर्रा किसे कहा जाता है? देखिए हमने अभी कराकोरम दर्रे की बात की थी, जहाँ पे पक्की सड़कें कम होने की वजह से कश्मीर और कराकोरम के मध्य जो व्यापारिक मार्ग का जो कार्य कर रहा था वो कराकोरम दर्रा काम कर रहा था। तो दर्रा किसे कहा जाता है ये भी आपको पता होना चाहिए। तो दर्रा किसे कहा जाता है? दो नदियों के मध्य भाग, दो नदियों के मध्य भाग को क्या कहा जाता है? दर्रा कहा जाता है। बहुत सारे बच्चे इसमें कंफ्यूज होते हैं, वो सामान्य तौर पर पहाड़ों के मध्य स्थान को बोल देते हैं। तो याद रखिएगा दर्रा किसे कहा जाता है? दो नदियों के मध्य भाग को क्या कहा जाता है? दर्रा कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हिमानी किसे कहा जाता है? हिमानी किसे कहा जाता है? तो पहाड़ी पर स्थित बर्फ की अथाह राशि जो होती है, पहाड़ी पर स्थित बर्फ की अथाह राशि जो होती है उसे क्या कहा जाता है? हिमानी कहा जाता है। इसी के साथ बच्चों आपका ये चैप्टर होता है समाप्त। मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर में, वो भी बहुत छोटा सा है, ज़्यादा टाइम उसमें नहीं लगेगा। और इसी के साथ आपकी सेवन्थ होती है कंप्लीट। बहुत जल्दी हम विद इन वन मंथ पूरी geography हम टेंथ तक की कंप्लीट कर लेंगे। आप रेगुलर बस बने रहिए साथ में। थैंक यू, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.